आज के ज्योतिष प्रोग्राम में एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। प्रायः पूछा जाता है कि सर बताएं मेरी लव मैरिज होगी या अरेंज मैरिज होगी, मेरी लव मैरिज होगी या नहीं। तो प्रिय दर्शकों, आज का यह वीडियो देखने के बाद आप निश्चित रूपेण पता कर पाएंगे कि आपके साथ प्रेम विवाह का योग बनता है या नहीं, आपकी लव मैरिज होने का योग बनता है या नहीं। इसे जानने के दो बिल्कुल आसान तरीके हैं जो आज के इस वीडियो में मैं आपको समझाने वाला हूं। आपको चाहे एस्ट्रोलॉजी के बारे में कुछ भी ABCD भी नहीं आती है तब भी आप पता कर सकते हैं। मैं एस्ट्रोलॉजी की कठिन भाषा को बिल्कुल सरल शब्दों में आपके समक्ष रखने वाला हूं, जिसके माध्यम से आप आसानी से जान सकते हैं आपका प्रेम विवाह होगा या नहीं होगा, आपकी लव मैरिज होगी या नहीं होगी। कैसे पता करेंगे? जानकारी देने से पहले बता दूं, यदि पहले बार मेरा वीडियो देख रहे हैं और विशेषतः आप मैरिज से रिलेटेड बिल्कुल सटीक जानकारियां हमेशा प्राप्त करना चाहते हैं, जैसे आपकी शादी कब होगी, कहां होगी, कैसा जीवन साथी मिलेगा और जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने के लिए कौन से चमत्कारी उपाय करने चाहिए, तो इस प्रकार की जानकारियां प्राप्त करने के लिए आज ही जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए आप jyotish guru ji YouTube channel को। सब्सक्राइब करना आपके लिए बिल्कुल फ्री है, लेकिन सब्सक्राइब करने से आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। कोई भी मेरा नया वीडियो आएगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और आप आसानी से मेरे वीडियो देख सकते हैं, हमेशा मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। तो चलिए प्रिय दर्शकों, विषय पर चलते हैं। प्रेम विवाह होगा या नहीं, इसे आसानी से कैसे पता करें? तो जानने के लिए जिन लड़के लड़कियों के पास अपनी जन्म कुंडली बनी हुई है, आजकल कंप्यूटर से जन्म पत्रिकाएं बनती है, तो आप देखेंगे दूसरे तीसरे पेज पे जन्म कुंडली के नाम से एक ऐसा नक्शा बना हुआ होगा, ऐसा नक्शा बना हुआ होगा, उसके ऊपर जन्म कुंडली लिखा हुआ होगा या लग्न कुंडली लिखा हुआ होगा। उदाहरण के तौर पर हम यह एक कुंडली का नक्शा ले रहे हैं, ठीक है ना, ध्यान रखें ये एक नक्शा ले रहा हूं। अब इस कुंडली के जिस खाने में जो अंक लिखे हुए हैं, आपकी कुंडली के किसी भी खाने में कोई भी अंक लिखा हुआ हो सकता है। जरूरी नहीं है इस कुंडली के जिस खाने में जो अंक लिखे हैं ऐसे ही आपकी कुंडली के खाने में लिखे हों। आपकी कुंडली के किसी भी खाने में कोई भी अंक लिखा हुआ हो सकता है और आपकी कुंडली के किसी भी खाने में कहीं पे कोई भी ग्रह बैठा हुआ हो सकता है, ठीक है ना। आपको सिर्फ एक नक्शे के माध्यम से मैं समझा रहा हूं। आप देखिए जैसे इस तरीके का कुंडली का नक्शा बना हुआ है। अब कुंडली के किसी भी खाने में कोई भी अंक लिखा हुआ हो, लेकिन किसी भी खाने में चंद्र और शुक्र एक साथ बैठ जाते हैं। किसी भी खाने में, कुंडली का ये जो 12 खाने बने हुए हैं, आपकी कुंडली के किसी भी खाने में चंद्र और शुक्र एक साथ बैठे तो ये प्रेम विवाह होने का प्रबल योग बनता है। और दूसरी कंडीशन है शुक्र और मंगल दोनों एक साथ बैठ जाए, चाहे आप अनुभव करके देख लेना अपने साथ और दूसरे लोगों की भी कुंडली में देख लेना, किसी भी लड़का या लड़की की कुंडली के किसी भी खाने में शुक्र और मंगल एक साथ बैठ जाए, चंद्र और शुक्र एक साथ बैठ जाएं, तो ये प्रबल कंडीशन बनती है प्रेम विवाह होने की। इससे भी ज्यादा पावरफुल कंडीशन कब बनती है? जब चंद्र और शुक्र दोनों एक साथ या मंगल और शुक्र दोनों एक साथ। इस कुंडली के जिस खाने में 5 लिखा हुआ है, ध्यान रखें खाना देखना है आपको, इस कुंडली के जिस खाने में 5 लिखा हुआ है, अब आपकी कुंडली के इस खाने में 1 से 12 तक कोई भी अंक लिखा हुआ होगा, आपको खाना देखना है। इस कुंडली के जिस खाने में 5 लिखा है, इस कुंडली के जिस खाने में 7 लिखा हुआ है, ध्यान रखें खाना, बार बार बोल रहा हूं, अंक इस खाने में आपकी कुंडली में कोई भी लिखा हुआ हो सकता है। इस कुंडली के जिस खाने में 5 लिखा है, इस कुंडली के जिस खाने में 7 लिखा है, इस कुंडली के जिस खाने में 9 लिखा हुआ है और इस कुंडली के जिस खाने में 1 लिखा हुआ है, यह 4 स्थान ऐसे हैं यहां पर चंद्र या शुक्र, शुक्र या मंगल दोनों एक साथ बैठ जाएं तो बहुत पावरफुल कंडीशन बनती है प्रेम विवाह होने की। लव मैरिज होने का यह बहुत प्रबल योग होता है। लेकिन ध्यान दें, इन ग्रहों के ऊपर किसी भी प्रकार से राहु का प्रभाव नहीं होना चाहिए या राहु इनके साथ नहीं होना चाहिए, नहीं तो ऐसी स्थिति में प्रेम तो होगा लेकिन वो मैरिज तक कदापि नहीं जाता। वहां पर कहीं ना कहीं कुछ ऐसी विकट परिस्थितियां उत्पन्न हो जाती है कि जिसके चलते ऐसा प्रेम विवाह तक नहीं जाता है। तो प्रिय दर्शकों, और भी बहुत सारे अन्य सूत्र हैं, मेरे दूसरे वीडियोज में आप जाके देखेंगे तो मैंने डिटेल में अलग अलग प्रकार के सूत्रों का जिक्र किया है, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र में तो अनेकों सूत्र हैं, अनेकों नियम है किसी भी विषय के बारे में सटीक जानकारी प्राप्त करने के लिए। आज के इस वीडियो में मैंने दो आसान सरल सूत्र बताए, आप इसे नोट करके रखिए, आप अपनी कुंडली में देख सकते हैं और दूसरे लोगों को देख करके भी आप बता सकते हैं। और आप निरंतर मेरे वीडियो देखेंगे तो आप स्वयं एक बहुत अच्छे एस्ट्रोलॉजर बन जाएंगे, जो किसी की भी कुंडली देखते ही आप उसको सटीक प्रेडिक्शन दे सकते हैं। प्रिय दर्शकों, आप मेरे द्वारा अपनी जन्म पत्रिका का साइंटिफिक सटीक ज्योतिष विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो जिस स्क्रीन पर नंबर दिया गया है आप मुझे यहां पे संपर्क कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। यदि आपके विवाह में निरंतर बाधा चल रही है या आपको किसी से प्रेम है लेकिन विवाह होने में बड़ी समस्या बनी हुई है तो एक बार अपनी कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। मैं पूरा प्रॉपर डिटेल में आपकी कुंडली को कैलकुलेट करके यदि कुछ समस्या है तो उसका प्रॉपर उस ग्रह के अनुरूप अनुसार यदि समाधान किया जाएगा तो कुंडली में ग्रह स्थिति विपरीत होने के बाद भी सफलता का योग बनाया जा सकता है। मेरे वीडियो हमेशा आप देखना चाहते हैं, विशेष करके मैरिज से रिलेटेड, तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और आप विशेषतः अपने आप खुद से ही जानना चाहते हैं, आपको लगता है कि हमें किसी ज्योतिषी से नहीं पूछना पड़े, हम खुद ही सब कुछ जान लें, शादी कब, कहां, कैसे होगी, कैसा जीवन साथी मिलेगा, जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता कैसे पक्का होगा, तो यह जानने के लिए एक बार jyotish guru ji youtube चैनल की प्लेलिस्ट जाकर के जरूर चेक कर लेना। वहां से लाखों लोग लाभान्वित हो चुके हैं, आपको भी निश्चित रूपेण लाभ प्राप्त होगा। आज के लिए इतना ही था। देखते रहिएगा आप हमारा jyotish guru ji youtube चैनल।